हेलो एन वेलकम भाई हों स्वागत है आपका लेमिंटर सी यूटूब चैनल में तो आज का वीडियो बड़ा ही ज्यादा इंपोर्टेंट है बहुत ही खास है मुझे नहीं पता है कि ये वीडियो फिचर में कहां जाएगा बट ये वीडियो सच बता रहा हूं बहुत करना चाहते है जाएर से बात है जो भी प्यार करेगा वह अपने परटनर से ही साधी करना चाहेगा ये वीडियो अपके लिए इंपोर्टेंट है और आगे बढ़ते हैं शुरू करते हैं एक कॉमेंट से ये कॉमेंट जिसका है उसका नाम मैंने यहापे घर करके रखा है कि मैंने आप लोगों बताया था कि मैं किसी का नाम भी एक्सपोज नहीं करूंगा तो यह पर यह कोमेंट है एक भाई का इन्होंने लिखा है कि सर मैं कुछी दिन पहले आपका चैनल जॉइन किया है मैंने और धीरे-धीरे आपके सारी वीडियो देखने लगा एक आप ही हो जो मैं बेंगाउली हूँ और एक ही गाऊं में हम दोनों रहते हैं जो कैसे उसको यकिन दिलांऊं और किस तरीके से हमारी साधी हो पाएगी इस बारे में कुछ सजेस्टन दो प्ला Halald कosi यह बारा के और current situation की बात करें तो ये बढ़के 44% हो गया है यानि कि देखो कितना ज्यादा इसमें उच्छा लाया है कहां 12% था अब कितना हो गया बढ़के 44% अब ये 3 साल बाद आपड़ों के हिसाब से कहा जा सकता है कि ये 90% के पार हो जाएगा, क्रॉस कर जाएगा यानि कि 2021 के आज पास में इंडिया में लब मेरिज बहुत ही common बात हो जाएगी तो यहां पर क्या है आपको ये समझाना पड़ेगा, अपने पार्टरों को convince कर सकते हो या खुद को convince करने के लिए ये आकड़े आपके बहुत ज़्यादा helpful है क्योंकि तीन साल पहले जो था वो केवल 12% ही था ये ratio अब हो गया 44% तीन साल में ही, तो तीन साल में क्या ये 90% नहीं हो सकता है तो यहां पर अब आपको क्या करना है वो सुन लो, अब आपको ज़्यादा हडबड़ी नहीं करना है अब यह सुच के मरे नहीं जाना है, कि यार मेरा तो लमेरिश होई नहीं पाएगा मैं अपने पार्टनर से मिली नहीं पाएगा, हमारा मिलन होना तैहीं नहीं है ऐसा नहीं है, आप थोड़ा सा वेट करो, आपके परिवार बाले गलत नहीं है समाज गलत नहीं है क्यों क्योंकि उनकी परंपरा यही रही है ठीक है तो उस परंपरा को बदल के एक नई परंपरा वहाँ पे लाके रखना यह इतना आसान नहीं है ठीक है तो इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा यह समय का बदलाव है यह इसको लोग accept करेंगे खोले दिल से accept करेंगे लेकिन अभी नहीं थोड़ा सा इसमें समय लग रहा है क्या है कि 2021 तक आपको सिर्फ वेट नहीं करना है इस प्रोसेस में आप खुद को भैतर बना सकते हो खुद के लिए जॉब ढून सकते हो खुद का future अच्छा कर सकते हो खुद का standard बढ़ा सकते हो जिससे कि आपके साधी आसानी से हो जाए तो कहने का मतलब यह है कि आप अगर यह सूच आज के हिसाब से decision ले रहे हो तो आप निरास हो जाओगे लेकिन future के हिसाब से decision लोगे और देखो प्यार अगर करते हो आप थोड़ा सा इंतजार कर सकते हो ठीक है ना आप यह मेटरने करता आप एक गाउं के हो कि दूसरे गाउं के हो कहा के हो कहीं के भी हो एक गाउं के भी हो फिर भी आपके साधी होगी लेकिन समय के साथ होगी तो आप इंतजार अगर कर सकते हो, तो हमेशा के लिए आप मिल सकते हो, अगर हडबड़ी में हो, आप अपनी फैमिली बालों को बोल दो, ठीक है, कि मैं जिससे प्यार करता हूं, उससे साधिक करूंगा, यह करूंगी, ठीक है, बोल के रखो, तो धीरे-दीरे जब समय है, तो जब कौमन आगर हो जाएगा, आसपास सभी जगों पर यही लब महरीश ही होगा, पसंद रूप से साधि होगी, यहाँ पर क्या है, कि वो भी सूचेंगे कि चलो, अच्छा, यह जिससे प्यार करता है, उससे करा दो, इसके साधिक है, तो इस तरीके के possibility बनी है, ठी तो यहाँ पर आपको जो करना है, वो यह करना है, आपको बस वेट करना है, वेट करना है, कि समय वो आ जाए, ठीक है, और यह 2021 तक आ जाएगा, ठीक है, और आपको वेट करना है, इसलिए वेट नहीं करना है, कि कुछ ना करने, बस वेट करने, भाई ने बोला है, इस तरी का जानो कि आप अपने पाट मतलब जुदा नहीं हो गया आप लब मेरी चाटकी हो जाएगी तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही कॉमेंट वगेरा कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा वीडियो को और सेर वगेरा भी कर दीजेगा नय हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीज कर दीजेगा और आज की वीडियो में पास इतना ही गुड़ बाइ और टेक केर अ झाल झाल झाल